बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में ऐसे ऐसे स्मार्टफोन्स इंडियन मार्केट में अवेलेबल हैं जो कि लाजवाब हैं। लेकिन अगर उन स्मार्टफोन्स में snapdragon 600 सीरीज़ का कोई भी प्रोसेसर आज की डेट में अगर आपको लगा हुआ मिलता है तो एक बात आप 100 परसेंट ये मान के चलिए कि उस स्मार्टफोन में आपको 4K video recording का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। अब ऐसा क्यों है और किस लिए है, बताऊंगा इस वीडियो में। तो शुरू करते हैं। तो बेसिकली हमारे सामने यहाँ पर दो रीजंस निकल कर आते हैं, जिसमें से पहला रीज़न है Snapdragon's प्राइसिंग और सेकंड रीज़न है mediatek's strategy. तो बात करते हैं हम अपने पहले रीज़न की। अगर आप स्मार्टफोन इंडस्ट्री को देखेंगे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा एग्रेसिवनेस के साथ काम हो रहा है। पहले Xiaomi और Realme ने एग्रेसिवनेस के साथ इस स्मार्टफोन इंडस्ट्री में काम किया, अब Motorola, Samsung, Infinix जैसी कंपनीज भी काफ़ी एग्रेसिव होकर इस इंडस्ट्री में काम कर रही हैं। अब कंपनीज बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो गए हैं, जिसके चलते इनका जो प्रॉफिट मार्जिन है बहुत ज़्यादा कम हो गया है। अब हुआ क्या कि ये कंपनीज अप्रोच करना चाहती थी snapdragon को कि snapdragon अपनी जो प्रोसेसर्स की प्राइसिंग है उनको थोड़ा कम करे ताकि हम उन्हें ईजिली अफोर्ड कर सकें। लेकिन snapdragon ने इस चीज़ में कोई भी रियायत इन स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर्स को नहीं दी। तो दूसरी तरफ जो दूसरा रीज़न हमारे सामने निकल कर आता है वो है mediatek's strategy. तो mediatek दूसरी तरफ से ये सारी चीज़ों को देख रहा था। mediatek की अभी तक जो मार्केट में इमेज थी वो बहुत ही रद्दी क्वालिटी वाले प्रोसेसर की, आ, मतलब लोगों के मन में ये चीज़ आगे थी कि बहुत ही रद्दी क्वालिटी के mediatek के प्रोसेसर्स होते हैं और बेसिकली 10 या फिर 8,000 के अंदर अगर आप mediatek के प्रोसेसर वाला स्मार्टफोन खरीद रहे हैं then it's okay, but if you are buying MediaTek's processor above 15K और 20K तो वो किसी भी प्रकार से वर्थ नहीं है। लेकिन mediatek ने इस सारी जितनी भी ये सारी गतिविधियां हो रही थी इन सारी चीज़ों पर नज़र रखी और एक स्ट्रेटेजी मार्केट में वो ऐसे लेकर आए जिनकी वजह से qualcomm को बदलना पड़ा, qualcomm को चेंज होना पड़ा। mediatek ने क्या किया, mediatek ने जितनी भी स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज थी, मैन्युफैक्चरर कंपनीज थी, उन सभी को अप्रोच किया, उन सभी को अपने जो भी नए न्यू जनरेशन चिपसेट्स थे उनके बारे में बताया। साथ ही में उनसे ये भी कहा कि जिस प्राइस पॉइंट पर आपको Qualcomm Snapdragon के प्रोसेसर्स देखने को मिल रहे हैं, हमारे प्रोसेसर्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल होंगे। कंपनीज़ को जो mediatek की अप्रोच थी वो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। आपने बीच में एक दौर ऐसा देखा होगा जिस वक्त qualcomm बहुत ज़्यादा चलता था, लेकिन एक दौर अचानक से ऐसा आया कि उस वक्त सिर्फ और सिर्फ mediatek के प्रोसेसर ही सबसे ज़्यादा दिख रहे थे। मतलब कि हर एक कंपनी, चाहे ओप्पो हो, वीवो हो, मोटोरोला, सैमसंग, ये सभी की सभी कंपनीज एक के बाद एक mediatek के प्रोसेसर के साथ ही आ रही थी। अभी तक ये सारी की सारी कंपनीज सिर्फ और सिर्फ qualcomm को यूज़ किया करती थी, लेकिन अब ये धीरे धीरे mediatek के प्रोसेसर्स को अपने फ़ोन में इंट्रोड्यूस करना इन्होंने शुरू कर दिया। अब ये सब qualcomm ने देखा।
अब qualcomm को ये चीज़ समझ में नहीं आई कि ये चीज़ हो क्या रही है। मतलब कि अभी तक सारी की सारी कंपनी सिर्फ qualcomm के snapdragon प्रोसेसर्स को यूज़ कर रही थी, लेकिन अब सारी की सारी कंपनीज यूज़ कर रही है mediatek के प्रोसेसर्स को, क्योंकि उनका जो प्रॉफिट मार्जिन था mediatek के प्रॉफिट mediatek के प्रोसेसर्स की वजह से वो काफ़ी बढ़ गया था। mediatek के प्रोसेसर कंपनीज को काफ़ी अफोर्डेबल वे में मिल रहे थे, तो कंपनीज ने सिर्फ और सिर्फ mediatek को ही अपने स्मार्टफोन्स में एक्सक्लूसिव तौर पर यूज़ करना शुरू कर दिया। अब ये सारी चीज़ों को qualcomm ने एनालाइज किया और qualcomm ने ये पाया कि ऐसे अगर वो मार्केट में चलते रहे तो एक टाइम ऐसा आएगा कि qualcomm के प्रोसेसर्स को कोई भी नहीं पूछने वाला, क्योंकि ना snapdragon अपनी जो प्रोसेसर है उनकी प्राइसिंग को सही रख रहा है और ना ही अपने प्रोसेसर्स को इस तरीके से मैन्युफैक्चर कर रहा है कि उनको कोई टक्कर ही ना दे पाए। तो qualcomm ने यहाँ पर एक और नई स्ट्रेटेजी अपनाई और वो स्ट्रेटेजी ये थी कि अपने जो भी snapdragon के जितने भी प्रोसेसर्स थे उनकी प्राइसिंग को कंट्रोल में लाकर जो भी स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज थी उनको अप्रोच करना शुरू कर दिया। अब अप्रोच इस वे में किया कि जो उनके प्रोसेसर थे वो पहले से ज़्यादा अब पावरफुल हो चुके थे और दूसरी चीज़ उनकी प्राइसिंग भी अब कंट्रोल में आ चुकी थी। ये सब कुछ जैसा ही जैसा सेम mediatek ने किया था वैसा ही सेम अब qualcomm ने भी कंपनीज को अप्रोच करना शुरू किया। अब कंपनीज के लिए दोनों तरफ से बिल्कुल सही हो गया, एक तरफ mediatek भी उन्हें अच्छे खासे प्रोसेसर दे रहा है, वो भी अच्छे खासी प्राइसिंग में, और दूसरी तरफ से snapdragon भी उन्हें अच्छे खासे प्रोसेस दे प्रोसेसर दे रहा है अच्छी खासी प्राइसिंग में। लेकिन snapdragon ने यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी चली जो कि mediatek को बिल्कुल एक से एकदम उसने गेम से बीस हज़ार रुपये के अंदर तो बिल्कुल गायब कर दिया। उसने बेसिकली ये किया कि अभी तक snapdragon के तीन प्रकार के प्रोसेसर्स इंडिया में काफ़ी ज़्यादा फेमस थे, snapdragon 400 series, snapdragon 600 series और snapdragon 700 सीरीज़। अब जो snapdragon 400 सीरीज़ थी उसको लोग बेसिकली इस तरीके से जज करते थे कि ये तो दस हज़ार के नीचे की ही बेस्ट सीरीज़ है, उससे ऊपर ये सीरीज़ कभी काम नहीं कर पाएगी। और जो 600 सीरीज़ थी वहाँ पर बेसिकली लोगों ने 600 सीरीज़ को कुछ इस तरीके से जज किया हुआ था कि 600 सीरीज़ के जितने भी फ़ोन्स होते हैं वो 20,000 से नीचे ही बेस्ट रहते हैं, उससे ऊपर नहीं। और 700 सीरीज़ तो हम सभी जानते हैं कि 15 से 25,000 के बीच में खेलने के लिए snapdragon ने मैन्युफैक्चर की थी इंडिया में। तो हुआ क्या कि snapdragon ने अपनी नई स्ट्रेटजीज के तहत जो 400 सीरीज़ के प्रोसेसर्स थे उन्हें 600 सीरीज़ के जितने भी इनिशियल लेवल के प्रोसेसर थे, यानी कि जितने भी इनिशियल लेवल के जितने भी 600 सीरीज़ में आ, सीरीज़ के प्रोसेसर्स में पावर हुआ करती थी उतनी ही पावर उन्होंने ट्रांसफ़र की 400 सीरीज़ के प्रोसेसर्स में। और सेम काम उन्होंने 600 सीरीज़ के प्रोसेसर के साथ भी किया। 700 सीरीज़ के जितने भी इनिशियल लेवल के प्रोसेसर्स हुआ करते थे या फिर आया करते थे उनकी पावर उठा के डाल दी 600 सीरीज़ के नए चिपसेट्स में। इससे फ़ायदा उन्हें ये मिला कि जो 400 सीरीज़ की अभी तक मार्केट में जो वैल्यू चल रही थी और जो लोगों के बीच में ये मेंटेलिटी बैठ गई थी कि 400 सीरीज़ के प्रोसेसर सिर्फ और सिर्फ 10,000 के नीचे ही अच्छे चल सकते हैं, उसके ऊपर नहीं। तो qualcomm ने इसको बदलने के लिए 400 सीरीज़ को थोड़ा सा पावरफुल कर दिया और आज की डेट में आपने ये चीज़ देखी होगी कि 15,000 के अंदर भी 400 सीरीज़ का कोई ना कोई प्रोसेसर मार्केट में लॉन्च हुआ है। फिर 600 सीरीज़ के साथ भी इन्होंने ऐसे ही किया था। 600 सीरीज़ के साथ इन्होंने 675 लाए, 695 लाए, ये कुछ इस तरीके के प्रोसेसर लाए जो कि 700 सीरीज़ के जितना, 700 सीरीज़ की जो हाई लेवल के प्रोसेसर हैं उनके जितना तो नहीं, लेकिन 700 सीरीज़ के जितने भी इनिशियल लेवल के प्रोसेसर हैं उनको टक्कर देने के लिए या फिर उनकी जो भी पावर थी वो 600 सीरीज़ में दे दी, ताकि लोगों के बीच में ये मेंटेलिटी बन जाए कि 600 सीरीज़ के जितने प्रोसेसर हैं ये बैलेंस परफॉर्मेंस के लिए नहीं है, अभी इनमें आप हायर हाई परफॉर्मेंस भी इन प्रोसेसर से आप निकाल सकते हैं। 700 सीरीज़ के साथ भी इन्होंने ऐसे ही किया। 15,000 से लेकर 25,000 तक जो सीरीज़ के प्रोसेसर जाने जाते थे, अब वो 30,000 रुपये तक के जितने भी स्मार्टफोन्स होते हैं उनके अंदर भी उन प्रोसेसर्स को snapdragon ने देना शुरू कर दिया। अब बेसिकली snapdragon को यहाँ पर यह फ़ायदा हुआ कि snapdragon ने 600 सीरीज़ की जो लोगों में मेंटेलिटी थी कि ये तो काफ़ी बैलेंस प्रोसेसर होते हैं, इन प्रोसेसर में आप ज़्यादा हाई हाई एंड गेमिंग नहीं कर सकते, तो ये पूरी की पूरी मेंटेलिटी को चेंज कर दिया। आज की डेट में snapdragon के 600 सीरीज़ के प्रोसेसर पावरफुल हैं, अच्छे खासे पावरफुल हैं। Snapdragon 675, 695 अच्छे खासे तरीके से पावरफुल हैं और इनमें पावर भर भर के दी गई है। अब ये 700 सीरीज़ जितना तो पावरफुल नहीं है, लेकिन 700 सीरीज़ के जितने भी इनिशियल लेवल के प्रोसेसर्स आया करते थे उनकी पावर ही सेम यहाँ पर 695 या 675 में आपको देखने को मिलती है, जो कि एक अच्छी बात है। और आपको 600 सीरीज़ के प्रोसेसर बीस बाईस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिलने लगे। अब qualcomm ने एक चीज़ और देखी, qualcomm ने ये चीज़ देखी कि हमने इनको पावरफुल तो बना दिया, सब कुछ कर दिया, हमने 400 सीरीज़ को भी पावरफुल बना दिया, 600 सीरीज़ को भी, 700 सीरीज़ को और ज़्यादा पावरफुल बना दिया, लेकिन इसमें हम कम प्राइसिंग में जो भी स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको कम प्राइसिंग के अंदर ये प्रोसेसर्स देने लगे हैं। दूसरी चीज़ ये कि अगर snapdragon के 600 सीरीज़ के प्रोसेसर जो कि बीस हज़ार रुपये के अंदर लोगों को मिलेंगे, तो उसमें और जो 700 सीरीज़ के प्रोसेसर हैं उनमें डिफरेंस डिफरेंस क्या रह जाएगा। तो qualcomm ने यहाँ पर 700 सीरीज़ और 690, 600 सीरीज़ में ये डिफरेंशिएट करने के लिए उन्होंने यहाँ पर एक चीज़ की लिमिटेशन रखी, और वो लिमिटेशन ये रखी कि 600 सीरीज़ के जितने भी हम प्रोसेसर मैन्युफैक्चर करेंगे, चाहे वो 680 हो, 675 हो, 695 हो, और जितने भी प्रोसेसर्स हैं उनमें हम 4K video recording का सपोर्ट नहीं देंगे। इनफैक्ट कुछ ऐसे प्रोसेसर्स भी snapdragon ने हमारे सामने रखे जो कि 600 सीरीज़ के अंदर आते हैं और वो प्रोसेसर सिर्फ और सिर्फ 1080p या 30 FPS तक ही अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं, डेट्स इट, इसके ऊपर नहीं। तो qualcomm ने यहाँ पर ये लिमिटेशन रख दी, मतलब कि उनमें पावर तो भर भर के है, लेकिन कुछ लिमिटेशन के चलते अगर किसी व्यक्ति को को एक ऐसा स्मार्टफोन नहीं मिल पाएगा कि जो पावरफुल तो है लेकिन वो 4K video record नहीं कर पा रहा है, तो वो उसे शिफ्ट करना होगा 700 सीरीज़ में। तो ये चीज़ क्लियर हो गई कि जो Snapdragon के प्रोसेसर्स होते हैं जो कि बेसिकली बीस बाईस हज़ार रुपये के अंदर हमें देखने को मिल रहे हैं, उनमें आपको 4K video recording का सपोर्ट क्यों नहीं देखने को मिल रहा है और किस वजह से नहीं देखने को मिल रहा है। अब एक चीज़ और क्लियर कर लेते हैं, जो 600 सीरीज़ के जितने भी आज तक हमने प्रोसेसर देखे हैं वो सभी के सभी 4K videos को रिकॉर्ड नहीं करते हैं। एक मोटो एक्स प्ले स्मार्टफोन आया था जो कि Snapdragon 615 प्रोसेसर के साथ आया था। अब 615 प्रोसेसर 600 सीरीज़ है तो 4K होनी चाहिए, लेकिन नहीं, वो प्रोसेसर के में आपको 4K video recording का सपोर्ट नहीं देखने को मिलता था। मतलब कि जब 600 सीरीज़ के फ़ोन्स आना शुरू हुए तब 4K video recording का जो भी सपोर्ट होता है वो qualcomm ने देना शुरू नहीं किया था। लेकिन जैसे जैसे दौर बढ़ता रहा, बदलता रहा, तो धीरे धीरे qualcomm ने अपने Snapdragon 600 सीरीज़ में 4K video recording देना शुरू किया। जैसे कि 625, 630, 636, उसके ऊपर 660 और 665, जितने भी ये प्रोसेसर्स थे उन सभी में उन्होंने फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देना शुरू किया। लेकिन जैसे जैसे मार्केट बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होने लगा, qualcomm को कंप्लेंट्स आने लगी कि वो उनकी जो प्राइसिंग है वो ठीक नहीं है, और mediatek ने qualcomm को चारों तरफ से घेर लिया। मतलब वो mediatek, मतलब जितने भी स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर्स थे वो एक बार के लिए सिर्फ mediatek के प्रोसेसर्स को ही प्रेफर करने लगे। तो qualcomm ने अपने Snapdragon में कुछ चेंजेस लाने की सोच सोची और वो कोशिश ये थी, और वो जो चेंजेस थे वो कुछ इस तरीके से थे कि जो भी Snapdragon के 600 सीरीज़ है, 400 सीरीज़ है, 700 सीरीज़ है, इनको थोड़ा और, इनकी जो परफॉर्मेंस है इनको थोड़ा और लेवल अप किया जाएगा, इनको थोड़ा और बूस्ट किया जाएगा। लेकिन साथ ही साथ इनमें डिफ्रेंशिएशन के लिए यहाँ पर इनमें कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें छोड़नी होंगी जिनकी वजह से एक यूज़र को मजबूर होना पड़े कि अगर उसे फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग चाहिए तो 600 को छोड़कर उसे 700 में शिफ्ट हो। तो कुछ इसी तरीके से जो qualcomm की स्ट्रेटजीज थी वो आज की डेट में भी चल रही है, और इन्हीं वजहों से जो हमें बीस बाईस हज़ार के अंदर Snapdragon 600 सीरीज़ और 400 सीरीज़ के स्मार्टफोन्स देखने को मिल रहे हैं, बेसिकली सीरीज़ के साथ हमें स्मार्टफोन्स देखने को मिल रहे हैं, उनमें हमें 4K video recording का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। तो गाइस इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बस यही बताना चाहता था कि आज की डेट में जो Snapdragon के मिड रेंज प्रोसेसर्स हैं उनमें हमें 4K video recording का सपोर्ट क्यों नहीं दिया जा रहा है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को SCRIBE करें ताकि इस तरीके की वीडियोस आपको इन फ्यूचर मिलती रहें। मैं पंकज आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में। धन्यवाद।